आज हम ब्रेड से ना तो पिज़्ज़ा बनाने वाले हैं, ना ब्रेड पकोड़ा बनाने वाले हैं, ना ही हम सैंडविच बनाने वाले हैं। बहुत ज़्यादा यूनिक रेसिपी मैं लाई हूँ आपके लिए, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। यहाँ पे मैंने ले लिया है ब्राउन ब्रेड, आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हो। मेरे पास ब्राउन ब्रेड थी तो मैं ब्राउन ब्रेड का ही यूज़ करूँगी। इन्हें आपको कट कर लेना है, कोई भी सीजर से या कोई भी नाइफ से आप कट कर सकते हो। एक ब्रेड में आपको छः स्लाइस कर लेने हैं। तो देखिए आराम से आपको स्लाइस ऐसे कर लेने हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी है, तो वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो यहाँ पे मैं एक बाउल ले लूँगी, उसमें मैं ऐड करूँगी पिज़्ज़ा और पास्ता का सॉस मेरे पास था तो मैं वो ऐड कर लूँगी। आप चाहे तो यहाँ पे सिर्फ पास्ता का सॉस ऐड कर सकते हो, मेयोनीज़ ऐड कर सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी टोमेटो सॉस। अगर आपके पास पास्ता पिज़्ज़ा का ना हो तो सिर्फ यहाँ पे आप टोमेटो सॉस भी ऐड कर सकते हो। जो भी मैं प्रोडक्ट यूज़ करूँगी उसके लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ पे मैंने एक पैन गरम कर लिया है, उसमें मैं ऐड करूँगी ऑयल। आप चाहे तो यहाँ पे बटर का भी यूज़ कर सकते हो, मेरे पास बटर नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ ऑयल का यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर, थोड़ा सा शिमला मिर्च और यहाँ पे अनियन को अच्छी तरीके से कट कर लिया है। जब भी आप टमाटर का यूज़ करो ऐसी वाली रेसिपी में तो उसके बीज को आपको फेंक देना है, सिर्फ जो ऊपर की लेयर होती है उसे ही आपको कट कर लेना है। और यहाँ पे जो आपने सब्जी ऐड की है उसे आपको ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक मिनट के लिए ही आपको पकाना है। अब मैं ऐड कर दूंगी जो मैंने ब्रेड स्लाइस को कट करके रखा था उसे आपको ऐड कर लेना है और आपको धीरे-धीरे चम्मच से उसे चलाते रहना है। बिल्कुल भी आपको ज़्यादा उन्हें मैश वगैरह नहीं करना है, सिर्फ हमें उन्हें सौते करना है। तो चलिए अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने सॉस बना के रखा था, पिज़्ज़ा, पास्ता और टोमेटो सॉस का, उसको ऐड कर देंगे। आप चाहे तो मेयोनीज़ को भी ऐड कर सकते हो, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है उससे भी। तो चलिए इसे ऐड कर लेते हैं और इसे भी आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है सारे ही ब्रेड में। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी काली मिर्ची पाउडर, आप काली मिर्ची को घर में ही कूट सकते हो। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी चिली फ्लेक्स को, मेरे पास थी तो मैंने ऐड कर लिया है। इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ये वाली रेसिपी का। आप अगर इससे बना लिए तो पिज़्ज़ा पास्ता खाना भूल ही जाओगे, इतनी ज़्यादा यम्मी रेसिपी ये बनती है। तो क्विक स्नैक्स है, आप बच्चों को भी बना के दे सकते हो। तो चलिए इसे मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे चीज़, आपके पास जो भी चीज़ हो उसे आपको ऐड कर लेना है। यहाँ पे मैंने कट करके ऐड किया था, आप यहाँ पे थोड़ा सा उसे घिस के ऐड करें तो जल्दी से चीज़ पिघल जाएगा। तो देखिए इसे भी आपको मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से और थोड़ी देर के लिए इसे आपको ढक देना है ताकि चीज़ हमारा थोड़ा सा मेल्ट हो जाए। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं इसे।
तो देख सकते हो हमारी रेसिपी यहाँ पे क्विक एंड झटपट बन चुकी है। देखिए चीज़ हमारा कितना अच्छी तरीके से मेल्ट हुआ है। तो ये रेसिपी ज़रूर बनाइए, इफ्तार को भी आप बना सकते हो, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।